हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशनल चैनल VECTOR EDUCATORS पे, और मैं हूं आपका जीए और जीएस का एजुकेटर नवदीप सिंह। तो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक का, जिस इंपॉर्टेंट टॉपिक को हम लोग समझेंगे current affairs, social welfare schemes, कुछ स्टैटिक के क्वेश्चंस और साथ ही साथ कुछ आपके एमसीक्यूज़ के माध्यम से। तो एमसीक्यूज़ का सेशन हमारा पहला होगा, उसके बाद हम दूसरा करंट अफेयर्स को पढ़ रहे होंगे, तीसरा कुछ सोशल वेलफेयर स्कीम्स है और चौथा स्टैटिक का पार्ट है। इन सभी पार्ट्स को हम कवर करते हैं जिस तरीके से हमारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। टेक्निकल एरर होने की वजह से क्लास 10 मिनट लेट हो गई, उसके लिए really very very sorry. But हाँ, हमारा एजेंडा डिसाइड हो चुका है। सबसे पहले एमसीक्यूज़, उसके बाद करंट अफेयर्स, फिर उसके बाद थोड़े थोड़े सोशल वेलफेयर स्कीम्स और स्टैटिक जीके का पार्ट हम लोग कवर करेंगे। तो एक बार सभी को गुड मॉर्निंग, जल्दी से गुड मॉर्निंग लिख दीजिए और एक बार सेशन को शेयर कर दो भाई मैक्सिमम लोगों तक, ताकि ये सेशन पहुंच सके उन सभी लोगों तक जिनको इस सेशन की ज़रूरत है। चलिए, हाँ जी, तो चलें फिर स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज के सेशन में बहुत सारे एमसीक्यूज़ हैं जिन एमसीक्यूज़ को हम लोगों ने डिस्कस करना है और उन एमसीक्यूज़ को हम लोग थोड़ा डिटेल में जानेंगे कि कितनी सारी चीज़ें महत्वपूर्ण हैं आपके इस एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। चलें तो देखिए, सबसे पहले सबसे पहला जो एमसीक्यू है उसको बताने के पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने अभी तक VECTOR EDUCATORS का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो VECTOR EDUCATORS का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। ये ऐप आपको मिलेगा कहाँ, गूगल प्ले स्टोर पर, और गूगल प्ले स्टोर पर ये एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल हैं। इन सभी टेस्ट सीरीज़ को परचेज़ करने के लिए आपको कोड अप्लाई करना है N A V zero zero three, N A V zero zero three code apply कीजिए और आपका जो काम है वो काम जाएगा बन। ओके, तो सबसे पहले क्वेश्चन जो है आपके सामने वो ये है कि Emmanuelle Charpentier and Jennifer Doudna won the Nobel Chemistry Prize for gene editing technique known as C R I S P R C A S nine D N A snipping scissors. Emmanuelle Charpentier belongs to which country? जल्दी से बताएं कि इमैनुअल चारपेंटियर और जेनिफर डोडना ने जीन एडिटिंग तकनीक के लिए नोबेल प्राइज केमिस्ट्री में जीता। इमैनुअल चारपेंटियर किस देश से संबंधित हैं, कौन सी कंट्री से बिलोंग करती हैं ये? Mitu ji very good morning. चलो भैया जल्दी से बताओ आप फटाक से कौन सी कंट्री से बिलोंग करती हैं, एंड then उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे।
चलिए फटाक से आंसर कीजिए। Which country is this? इसका सही आंसर है फ्रांस। देखो मैं बता देता हूँ आपको, नोबेल प्राइज़ जो मिला है इस बार, नोबेल प्राइज़ मिला है केमिस्ट्री में दो लोगों को, जिसमें से एक है इमैनुअल चारपेंटियर और दूसरी है Jennifer A Doudna. Jennifer A Doudna belong करती हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, जबकि इमैनुअल चारपेंटर बिलोंग करती हैं फ्रांस से। इन दोनों ने मिलकर के जीन एडिटिंग, जीन एडिटिंग का मतलब है कि इन्होंने डीएनए की इंफॉर्मेशन, जो हेरिडेटरी इंफॉर्मेशन होती है, हेरिडेटरी इंफॉर्मेशन को एडिट करने का एक तरीका निकाला है और साथ ही साथ एक जीन से जो दूसरे जीन पे ट्रांसफ़र होने वाली चीज़ें हैं उस पे ये एडिट कर सकती हैं। एडिट करने का मतलब उसमें ट्रांसफ़र को रोक सकती हैं, जो चीज़ें ट्रांसफ़र होकर के एक जीन से दूसरे जीन में जाती हैं। ठीक है, तो डीएनए स्निपिंग सीजर्स ये जीन एडिटिंग टेक्निक है जिसे C R I S P R Cas nine D N A के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं। Who ranked second in the wealthiest Indians in Forbes India list released recently in October 2020? हाल ही में अक्टूबर 2020 में जारी फोर्ब्स इंडिया की सूची में सबसे धनी व्यक्तियों की सूची में दूसरे स्थान पर कौन है? Who is at the second number? दूसरे स्थान पे कौन है, जल्दी से बताएं। चलिए मैं आपको एक बात बता देता हूँ, वेल्दीएस्ट इंडियंस में जब भी नाम आता है, आप पिछले 12 सालों से देखोगे तो 12 सालों से मुकेश अंबानी जी टॉप पर हैं और मुकेश अंबानी साहब जो हैं वो रिलायंस इंडिया लिमिटेड के मालिक हैं। ठीक है, आरआईएल के मालिक हैं और साथ ही साथ इनका बहुत बड़ा टेलीकॉम सेक्टर है जिसका नाम है जियो। ठीक, रिलायंस का जियो। अभी आप देख रहे हो रिलायंस जियो में इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आया है बाहर से कि इन्वेस्टमेंट आ करके इट हैज़ बिकम कि Mukesh Ambani has become the fourth richest person in the world. Fourth richest person बन चुके हैं ये पूरे के पूरे विश्व में, चौथे सबसे ज़्यादा धनी व्यक्ति। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। इसका सही आंसर है बी, मितू ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, गौतम अदानी। गौतम अदानी साहब जो हैं ये दूसरे नंबर पे हैं जिनकी संपत्ति है 25.2 बिलियन डॉलर। शिव नादार हैं तीसरे नंबर पे 20.4 बिलियन डॉलर, राधाकृष्ण दमानी है 15.4 बिलियन डॉलर लेके चौथे नंबर पे, और हिंदुजा ब्रदर्स हैं 12.8 बिलियन डॉलर लेकर के पाँचवें नंबर पे। तो मुकेश अंबानी जो चेयरमैन है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के, ये वेल्दिएस्ट इंडियन है for the thirteenth consecutive year in Forbes India list, यानी कि तेरहवें साल लगातार ये सबसे अमीर व्यक्ति चुने गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके डिस्कस करते हैं और भी चीज़ों को। Which organization has been awarded the 2020 Nobel Peace Prize? किस संगठन को 2020 के नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अब देखो ये यहाँ पे महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है, आपने देखा कि एक कंट्री है जिसका नाम है इजराइल, है ना। इजराइल और यूएई के बीच में एक समझौता हुआ था, जिस समझौते को कहा जाता है अब्राहम अकॉर्ड। बहुत बड़ी न्यूज़ है ये, इसलिए क्योंकि इजराइल और यूएई के बीच में लगातार बहुत सालों से, है ना, लगातार बहुत सालों से वॉर्स चलते आ रहे हैं। जब से इजराइल बना है तब से लेकर के पूरा पूरा अरब वर्ल्ड उनके हाँ अगेंस्ट होता जा रहा है। नाउ द थिंग इज कि अब्राहम अकॉर्ड को साइन करवाने में मीडिएटर था अमेरिका, यूएसए, और डोनाल्ड ट्रंप वहाँ के इस समय पर प्रेसिडेंट हैं। तो आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट हैं, हालाँकि अब आगे रहेंगे या नहीं रहेंगे ये तो समय बताएगा, क्योंकि वहाँ पर भी चुनाव होने वाले हैं। बट एनीवेज डोनाल्ड ट्रंप ने विश्व की ऐतिहासिक डील को करवाया या विश्व के ऐतिहासिक समझौते को साइन करवाया, इसलिए डोनाल्ड ट्रंप को पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट किया गया था। Donald Trump was nominated for peace prize, हालाँकि इनको मिला नहीं, मिला किसको? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। तो बिल्कुल सही है ये answer number three, world food programme जो है उसे मिला है ये नोबेल पीस प्राइज। याद रखिएगा, नोबेल शांति पुरस्कार से इसे सम्मानित किया गया है, बिल्कुल सही। तो World Food Programme won the 2020 Nobel Peace Prize for its efforts to combat hunger and food insecurity around the globe. तो होप चीज़ें अब क्लियर हो गई होंगी। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है ये 2020 का नोबेल पीस प्राइज। अगला क्वेश्चन आ जाइए, इसको डिस्कस करते हैं। What is the theme of World Mental Health Day? विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2020 की थीम क्या है? विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2020 की थीम क्या है? जल्दी से बताएँ।
देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, मित्सुका बोल रही है first richest person in the world is Jeff Bezos. Jeff Bezos के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। जेफ बेजोस जो हैं ये अमेजॉन के सीईओ हैं और ये अभी 200 बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं। दुनिया के सबसे अमीर आदमी, 200 बिलियन डॉलर की संपत्ति, जेफ बेजोस। चलिए आगे, हाँ जी, यहाँ पर आंसर मिल रहे हैं नंबर चार, नंबर तीन। देखिए मेंटल हेल्थ फॉर ऑल, ये इसकी थीम है, बिल्कुल बिल्कुल सही है। देखो कोमल का आंसर बिल्कुल सही है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे 10 अक्टूबर को रिकग्नाइज किया, ऑब्जर्व किया और ये मेंटल हेल्थ पे फोकस करने के लिए, उसकी एजुकेशन पे फोकस करने के लिए, उसके अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ एक सोशल स्टिग्मा के खिलाफ एडवोकेसी करने के लिए जो इसके साथ अटैच्ड होता है। तो मतलब जैसे ना मेंटल हेल्थ कोई ज़्यादा ख्याल नहीं रखते, मेंटल हेल्थ का ख्याल ना रखने वाले जो लोग होते हैं उनके खिलाफ अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, ठीक है, it is the advocacy against the social stigma that is often attached to it. और इस बार की जो थीम सेट की गई है world federation for mental health द्वारा, वो है मेंटल हेल्थ फॉर ऑल। आप लोगों ने देखा होगा सबसे बड़ा जो केस हुआ है भारत में मेंटल हेल्थ को लेकर के, जिसने जागरूक कर दिया है, वो है सुशांत सिंह राजपूत का केस। सुशांत सिंह राजपूत का केस आप लोगों ने देखा है and he has been very very big issues, big issue in India. आगे चलते हैं हम लोग। Which state government launched Kisan Rath fruits and vegetables mobile application to facilitate timely selling of agriculture products by promoting buyer seller network? किस सरकार ने क्रेता विक्रेता नेटवर्क को बढ़ावा देकर कृषि उत्पादों की समय पर बिक्री की सुविधा के लिए किसान रथ फल और सब्जियों के लिए मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? जल्दी से बताइए। इसका भी मैं बता देता हूँ, ये वही स्टेट है जिसने कृतज्ञता पोर्टल लॉन्च किया है। तो कृतज्ञता पोर्टल इन्होंने इसलिए लॉन्च किया ताकि पेंशनर्स को सहायता पहुंचाई जा सके। दूसरा, ये वही स्टेट है जिन्होंने अरुणोदय स्कीम लॉन्च की है, अरुणोदय स्कीम, ठीक है। मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अचोनी, मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अचोनी योजना भी इन्होंने ही शुरू की है। महिला आत्मनिर्भरशील।
आत्मनिर्भरशील अचोनी, ये योजना भी इन्होंने ही शुरू की है, SBI ने शुरू की है महिला आत्मनिर्भरशील अचोनी योजना इस स्टेट में। ठीक है, तो दुनिया भर की योजनाएं जो शुरू हुई हैं इस, इस स्टेट के सीएम हैं सर्बानंद सोनोवाल। ठीक है, इस स्टेट की राजधानी है गुवाहाटी। ठीक, इस स्टेट के करंट गवर्नर हैं जगदीश चंद्र मुखी। अब तो बता दीजिए सही आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल सही, कोमल का आंसर बिल्कुल सही है, नंबर टू असम। देखो भैया, असम के चीफ मिनिस्टर हैं सर्बानंद सोनोवाल साहब, उन्होंने Kisan Rath fruit and vegetable scheme launch किया है। ये मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, स्पेशली वो जो ना डेली बेसिस पे उगाए जाते हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे डेली बेसिस पे उगाए जाने वाले जितने भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स होते हैं, ये पेरिशेबल आइटम्स काउंट किए जाते हैं। पेरिशेबल आइटम काउंट करने का मतलब कि ये दो तीन दिनों में, चार दिनों में ख़राब हो जाने वाले आइटम अगर इनको रेफ्रिजरेट करके ना रखा गया तो। सो सिंस इन्हें रेफ्रिजरेट करके रखना ज़रूरी है, और इस मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से बायर और सेलर को मिलाया जाएगा, यानी किसान एक तरफ और किसान से डायरेक्टली फल व सब्जी खरीदने वाले ग्राहक एक तरफ, और इन दोनों को मिलाने में योगदान है किसान रथ एप्लीकेशन का। ठीक है, किसान रथ एप्लीकेशन सीधे किसानों को फल सब्जी के ग्राहकों से मिलवाएगा, डेली बेसिस पर उगाए जाने वाले सारे के सारे फ्रूट और वेजिटेबल। तो ये असम के एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कॉलेज में एक प्रोग्राम रखा गया था और वहीं पर ये बायर सेलर नेटवर्क बढ़ाने की बात की गई है। बायर सेलर नेटवर्क एक प्लेटफॉर्म के माध्यम से बढ़ाया जाता है, जैसे आप लोग देखते हो अमेजॉन है या आप लोग देखते हो फ्लिपकार्ट है, ये सभी ऐसे हैं जो बायर को सेलर से मिलाते हैं। तो ये एक तरीके से इंटरमीडिएरी प्लेटफॉर्म्स है और ये इंटरमीडिएरी प्लेटफॉर्म्स एग्रीगेट मॉडल का हिस्सा होते हैं। They are the, हाँ, they are the type of aggregate model of business. Okay, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं which state has become the first Har Ghar Jal state in the country by providing tap water connection to every rural household. कौन सा स्टेट है जो हर घर जल देने वाला, यानी कि हर राज्य में नल कनेक्शन देने वाला, हर गांव में नल कनेक्शन देने वाला पहला राज्य बन गया है? गोवा है, उत्तर प्रदेश है, गुजरात है, मध्य प्रदेश है या आंध्र प्रदेश है? जल्दी से बताएं।
मैं आपको बता दूं, यहाँ पर पहले गवर्नर हुआ करते थे सत्यपाल मलिक साहब, और सत्यपाल मलिक साहब का ट्रांसफ़र कर दिया गया, उनको ट्रांसफ़र करके दे दिया गया है चार्ज मेघालय का, और भगत सिंह कोश्यारी साहब को इस स्टेट का एडिशनल गवर्नर बनाया गया है। अब तो आप बता दीजिए जल्दी से कि कौन सा स्टेट है जो हर घर जल प्रोवाइड करने वाला पहला स्टेट बन गया है। बिल्कुल सही, Goa is the right answer. देखिए भैया, गोवा जो है इसके बारे में अभी मैंने आपको बताया ना, मैं कह रहा था कि इसके गवर्नर हुआ करते थे सत्यपाल मलिक साहब। सत्यपाल मलिक साहब को ट्रांसफ़र करके भेज दिया गया मेघालय का गवर्नर, और अब ये मेघालय के गवर्नर बन गए तो भगत सिंह कोश्यारी जो कि महाराष्ट्र के गवर्नर हैं, इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है गोवा का। एक चीज़ तो ये याद रखिएगा। दूसरा, यहाँ के सीएम हैं जिनका नाम है प्रमोद सावंत, और गोवा की राजधानी है पणजी। ठीक है, टूरिज्म के लिए बहुत ज़्यादा फेमस प्लेस है ये, क्योंकि गोवा के बीचेस बहुत ज़्यादा फेमस हैं। दूसरी और ख़ास बात ये भी बता देता हूँ कि गोवा में एक ही नेशनल पार्क है जिसे मौलेम नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। मौलेम नेशनल पार्क को हम लोग भगवान महावीर नेशनल पार्क के नाम से भी अब जानने लगे हैं। तो कभी आपसे ये क्वेश्चन पूछ दिया जाए, स्टैटिक जीके में बनता है कि भगवान महावीर नेशनल पार्क कौन सा है, तो आप याद रखिएगा मौलेम नेशनल पार्क, जो कि गोवा में स्थित है और यह अकेला ही नेशनल पार्क है। यहाँ पर मध्य प्रदेश भी ऑप्शन है, सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क यही है, सबसे ज़्यादा। ठीक है, चलिए अब इसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ इसका। गोवा पहला स्टेट है हर घर जल स्टेट, जो कि टैप वाटर कनेक्शन हर घर को प्रोवाइड करवाने वाला पहला राज्य बन गया है, नल कनेक्शन देने वाला। ठीक है, दो लाख तीस हजार गांव के घरों को इन्होंने घर में नल कनेक्शन प्रदान किए हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये है कि the Reserve Bank of India has extended the tenure of R K Chhibber as the chairman and managing director of which bank by another six months. भारतीय रिजर्व बैंक RBI ने आर के छिब्बर के कार्यकाल को किस बैंक के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में एक साल और छह महीने के लिए बढ़ा दिया है? नहीं, एक साथ छह महीने के लिए बढ़ा दिया है, एक साल नहीं। जल्दी से बताएं।
सही आंसर क्या होने वाला है? लक्ष्मी विलास बैंक है, जम्मू एंड कश्मीर बैंक है, फेडरल बैंक है। मैं आपको एक क्लू देता हूँ। पता है Reserve Bank of India Act 1934, 1934 जो आया, इस RBI एक्ट 1934 में दो तरीके के बैंक्स शामिल हैं। एक वो हैं जो अनुसूचित हैं, दूसरे वो हैं जो गैर अनुसूचित हैं। मतलब एक है शेड्यूल्ड और दूसरे हैं नॉन शेड्यूल्ड। नॉन शेड्यूल्ड जो होते हैं वो लोकल एरिया बैंक्स होते हैं। 5 लाख रुपए से कम का कैपिटल होता है इनका, 1934 के हिसाब से बता रहा हूँ, और इनका 25 लाख रुपए से ज़्यादा का कैपिटल होता है। तो ये लोकल एरिया बैंक जब भी कहीं पर ओपन होते हैं तो ये तब तक वहाँ पे सर्विसेज देते हैं जब तक कि यहाँ से कोई शेड्यूल्ड बैंक वहाँ पहुँच नहीं जाता। अब अगर मान लीजिए शेड्यूल्ड बैंक पहुँच गया तो ये लोकल एरिया बैंक अपनी बैंकिंग सेवाओं को ख़त्म भी कर सकते हैं। अगर इनके पास ज़्यादा पावर हो या ज़्यादा पैसे आ गए हों तो ये प्राइवेट सेक्टर के बैंक में कन्वर्ट भी हो सकते हैं, जो कि शेड्यूल्ड बैंक होता है। तो ये एक ऐसा बैंक है जो पहले लोकल एरिया बैंक हुआ करता था, बाद में प्राइवेट सेक्टर बैंक में कन्वर्ट हो गया। अब जल्दी से बताइए कौन सा बैंक है ये, कौन सा बैंक है ये जो प्राइवेट सेक्टर बैंक में कन्वर्ट हो गया था? देखिए इसका सही आंसर है जम्मू एंड कश्मीर बैंक। याद रखिएगा, Jammu and Kashmir bank is the right answer. Number 2, Reserve Bank of India ने जम्मू एंड कश्मीर बैंक के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर आर के छिब्बर का 6 महीने से कार्यकाल बढ़ा दिया है। अब बताइए, the 2% interest subvention scheme for micro small and medium enterprises on loans offered by cooperative banks has been extended till which date as announced by the RBI? सहकारी बैंकों द्वारा दिए जाने वाले ऋणों पर सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यमों के लिए 2% ब्याज सबवेंशन स्कीम को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस तारीख तक बढ़ा दिया गया है? क्या बात है, जल्दी से सही आंसर दीजिए, किस तारीख तक? देखो मैं यहाँ पे एक चीज़ बता दूं आपको, जो कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, ये कोऑपरेटिव बैंक को हम लोग बोलते हैं सहकारी बैंक। सहकारी समितियां होती हैं, सोसाइटीज़। वो सोसाइटीज़ गांव में मिल करके इन बैंकों को चालू करती हैं, और इन बैंकों को चालू करने के बाद ये जो सोसाइटीज़ हैं, ये सोसाइटीज़ के मेंबर ही इन बैंकों में बैंकिंग करते हैं। तो कई बार लोग आपको ये कहते हुए मिलेंगे कि कोऑपरेटिव बैंकों में वही मेंबर बैंकिंग कर सकता है जो इन बैंकों का मेंबर हो। तो वो मेंबर इसलिए है क्योंकि वो सोसाइटीज़ का मेंबर है। That's why he can do banking in the cooperative banks.
ठीक है, दूसरा, कोऑपरेटिव बैंक्स में दो अलग-अलग बाइफर्केशंस हैं, दो क्लासेस हैं। एक कोऑपरेटिव बैंक होता है जिसे हम लोग कहते हैं अर्बन कोऑपरेटिव बैंक, और एक होता है जिसे हम लोग कहते हैं रूरल कोऑपरेटिव बैंक। ठीक है, तो अर्बन में भी कोऑपरेटिव होते हैं, रूरल में भी कोऑपरेटिव बैंक होते हैं। तो S C A R D B अगर आपने सुना हो ये, ठीक, S C A R D B, state cooperative and agriculture rural development bank, ये होता है। ठीक है, D C A R D B यानी district cooperative and rural development bank, वो भी होता है। Then urban जो होते हैं, अर्बन में भी क्लास होती है, अर्बन में भी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक अलग होते हैं, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक अलग होते हैं। अब जब ये बैंक किसी को लोन देते हैं तो मान लीजिए इन्होंने पाँच प्रतिशत पे लोन दिया, सरकार की तरफ से इंटरेस्ट रेट सबवेंशन स्कीम आती है, जिसमें जैसे इन्होंने कहा कि टू परसेंट इंटरेस्ट रेट सबवेंशन, तो दो परसेंट का इंटरेस्ट रेट सबवेंशन होने का मतलब इसमें से दो परसेंट माइनस कर देना, यानी तीन प्रतिशत होगा आपका effective interest rate. Effective interest rate होगा तीन प्रतिशत, ये याद रखिएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर है नंबर चार, थर्टी फर्स्ट मार्च two thousand twenty one. ठीक है, तब तक बढ़ा दी गई है, thirty first March for the next year. आगे बढ़ते हैं हम लोग और डिस्कस करते हैं the poet Louise Gluck who became the first American woman to win the 2020 Nobel Prize for Literature in 27 years was awarded for which of the following? कवयित्री लुइस ग्लूक, जो 27 वर्षों में साहित्य के लिए 2020 नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली अमेरिकी महिला बनी है, उनको निम्नलिखित में से किसके लिए सम्मानित किया गया? अब पाँच ऑप्शंस हैं आपके पास, थोड़ा ध्यान से आपको ऑप्शंस पढ़ने पड़ेंगे। Her unmistakable poetic voice that with usher beauty makes individual existence universal, who in novels of great emotional force has uncovered the abyss beneath our illusory sense of connection with the world. Third है for a narrative imagination that with encyclopedic passion represents the crossing of boundaries as a form of life. या चौथा है for an influential work that with linguistic ingenuity has explored the periphery and the specificity of human experience. या पांचवा है नन ऑफ द अबव, जो कि शायद आपको सबसे अच्छा आंसर लग रहा होगा इतने बड़े-बड़े ऑप्शंस पढ़ने के बाद। जल्दी से बताइए क्या आंसर होने वाला है इसका।
जल्दी से बताएं आंसर क्या होने वाला है। सबसे पहले लुइस ग्लूक जो हैं ये अमेरिका की हैं और इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है लिटरेचर में, ये याद रखिएगा। नोबेल प्राइज़ लिटरेचर में किसने पाया है? लुइस ग्लूक ने पाया है। देखो इसमें influential work that with linguistic ingenuity ingenuity has explored the periphery and specificity of human experiments. नहीं, कोमल का बिल्कुल सही आंसर है her unmistakable poetic voice that with usher beauty makes individuals existence universal. ठीक है, इनको 27 सालों में मिला है ये, और unmistakable poetic voice that with usher beauty makes individual existence universal. चलिए अगला जो क्वेश्चन है वो ये है कि Sarah Hall who became the first writer to win the BBC National Short Story Award twice, with judges describing her as the virtuoso of the form, won the prize for which of her story in 2020? Sarah Hall जो बीबीसी के राष्ट्रीय लघु कथा पुरस्कार को दो बार जीतने वाली पहली लेखिका बनी है, जजों ने उन्हें रूप के गुण के रूप में वर्णित करते हुए 2020 में उनकी किस कहानी के लिए पुरस्कार दिया है? What is going to be the right answer to this question? जल्दी से बताइए। देखो सारा हॉल, ठीक, जिनको BBC national short story award दो बार दिया गया, और दो बार दिया किस लिए गया है? एक ही स्टोरी के लिए। जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या हो सकता है। How to paint a dead man, the grace, the the Grotesques, the Curhullen army, ठीक है, हैविज वाटर और नन ऑफ द अबव। क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से बताइए। चलिए मैं बता देता हूं आपको, इसका सही आंसर होने वाला है नंबर टू, द ग्रोटेस्कस। सारा हॉल जो है ये पहली राइटर हैं जिन्होंने बीबीसी का नेशनल शॉर्ट स्टोरी अवार्ड दो बार जीता है, और प्रीवियसली इन्होंने 2013 में 15,000 यूरो का प्राइज़ जीता था BBC national short story award, और उसके बाद ग्रोटेस्कस के लिए, जो कि टाइमलेस और अनसेटलिंग स्टोरी है, उसके लिए इन्होंने फिर से एक बार कंपटीशन को जीता है। ये स्टोरी है जो प्रिविलेज, इनइक्वालिटी और मदर डॉटर के रिलेशनशिप के बारे में एक टाउन के किस्से को सुनाती है।
According to the World Bank, India's GDP is expected to contract by how much percent in the fiscal year 2020-21? विश्व बैंक के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी के कितने प्रतिशत गिरने की संभावना है? अब देखिए, जब भी ये कॉन्ट्रैक्ट शब्द यूज करते हैं, कॉन्ट्रैक्शन होने वाला है, तो कॉन्ट्रैक्शन का मतलब सीधे आप माइनस में समझिए। अब ये अगर ऑप्शन आपको 9.2% दिया है, it means minus nine point two percent, minus eight point seven percent, इस तरीके से समझिएगा। Contract by how much percent, यानी इतने प्रतिशत कम होने वाला है। चलिए, इसका सही आंसर क्या होगा, जल्दी से एक बार आंसर कीजिए। What is going to be the answer to this question? और इसका सही जवाब है 9.6%। ठीक है, इंडिया की जीडीपी 9.6% से कॉन्ट्रैक्ट होने वाली है, ऐसा वर्ल्ड बैंक ने अपनी रिपोर्ट में कहा है, जिस रिपोर्ट का नाम था साउथ एशिया इकोनॉमिक फोकस, ये उस रिपोर्ट का नाम था। ठीक है, वर्ल्ड बैंक ने जून में ये एस्टिमेट किया था कि इंडियन इकोनॉमी 3.2% से श्रिंक होने वाली है, और बाद में उसके ये जो फोरकास्टिंग है वो बदल गई। आगे बढ़ते हैं, हम लोग डिस्कस करते हैं बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड कुछ न्यूज़, और बैंकिंग और फाइनेंस के बाद फिर हम लोग भी डिस्कस कर रहे होंगे कुछ और भी न्यूज़ को। देखो, RBI ने कहा है कि बेसल 3 प्रोविजंस को अब हम लोग अप्रैल 1 2021 के पहले नहीं लागू कर पाएंगे। बैंकिंग सिस्टम में रिस्क बहुत सारे होते हैं, क्योंकि कभी भी कोई बैंक जब भी कस्टमर को लोन देता है वो हमेशा एक रिस्क पर देता है, ये लोन वापस आएगा भी या नहीं। इसीलिए कस्टमर को दिया गया लोन रिस्क कैरी करता है और इसे ही कहते हैं रिस्क वेटेड एसेट, RWA। अब देखें, इसमें प्राइमरली बैंक ने जब किसी भी कस्टमर को लोन दिया तो आप इसे लोन कह लो या इसे आप रिस्क वेटेड एसेट कह लो, बात एक ही है। इसमें प्राइमरली 3-4 तरह के रिस्क इन्वॉल्व होते हैं, जैसे क्रेडिट का risk, market risk, operational risk. कहने का मतलब ये कि जब भी आप एक्सपेक्टेशन रखते हो कि कस्टमर आपको इंटरेस्ट के साथ अमाउंट वापस कर देगा और कस्टमर ना वापस करे, यानी आपकी एक्सपेक्टेशन और अचीवमेंट दोनों में डिफरेंस पैदा हो जाए, वही कंडीशन रिस्क की बनती है। क्रेडिट रिस्क एक ऐसा रिस्क है कि जब कस्टमर ही पैसे लेकर के वापस ना आए, that is called credit risk.
मार्केट रिस्क का मतलब एक ऐसा रिस्क जब मार्केट में बैंकों के पैसे फंस जाएं, शेयर मार्केट ऊपर चला जाए तो बैंकों को अच्छी अर्निंग हो, लेकिन जब शेयर मार्केट नीचे चला जाए तो बैंकों को नुकसान भी हो। और ऑपरेशनल रिस्क जो होता है ये ऑपरेशन की वजह से। ऑपरेशनल रिस्क कहने का मतलब मेरा ये है कि बैंकों के खुद के अपने ऑपरेशंस की वजह से अगर उनको प्रॉब्लम हो जाए तो दैट इज़ ऑपरेशनल रिस्क, ये आप याद रखिएगा। अब देखो, credit risk, market risk, operational risk, ये तीन तरह के प्राइमरली रिस्क हैं। मेनली करना क्या है, इन रिस्क को कम करना है। We have to decrease these risk, ठीक है। And if you really want to decrease these risk, you will have to be able to implement some norms और provisions which will decrease them. तो ऐसे ही जो प्रोविजंस हैं वो बनाती है Basel committee on banking supervision. तो Basel committee on banking supervision, short में बीसीबीएस लिख सकते हैं इसे। बीसीबीएस ने एक ऐसे ही नॉर्म बनाए हैं और उन नॉर्म्स को अप्लाई करने के बाद बैंकिंग सिस्टम में रिस्क को हम लोग थोड़ा सा कैलकुलेट करके कम करने की कोशिश कर सकते हैं। देखो, रिस्क पूरी तरह तो कम नहीं होता, बट येट रिस्क कम हो जाता है। अब देखें, सबसे ज़्यादा पॉइंट वाली बात क्या है यहाँ पे और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात क्या है। मैं इन सभी चीज़ों को हटाता हूँ और उसके बाद आपको बताता हूँ एक और चीज़ कि Basel committee on banking supervision ने कहा कि आपको अपना कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो मेंटेन करना होगा, जो कि होगा आपके टोटल रिस्क वेटेड एसेट का आठ परसेंट। अब रिस्क वेटेड एसेट क्या है? वही जो आपने लोन दिया, ठीक है, आठ परसेंट क्या है, ये आपको कैपिटल मेंटेन करना है। तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर किसी बैंक ने दस लाख रुपए का लोन दिया किसी को, तो दस लाख का आठ परसेंट हो जाता है अपने आप अस्सी हज़ार रुपये। यानी कोई भी बैंक इससे पहले कि किसी को दस लाख रुपए का लोन दे, उसे अस्सी हज़ार रुपये अपने अकाउंट में रखने होंगे, और वो भी अपने प्रॉफिट में से, किसी कस्टमर के अकाउंट में से नहीं। तो बैंकों को अपने प्रॉफिट में से अस्सी हज़ार रुपये इसलिए रखने हैं कि कल को अगर ये बंदा दस लाख लेकर के नहीं आया तो उस टाइम पे आपका काम नहीं रुकना चाहिए। यानी आपकी जेब में पैसे हों तभी आप दूसरों को उधार दो, अगर आपकी जेब में पैसे ना हो या एकदम फिट उतने ही पैसे हों जितना उधार देना हो, तो आप कभी किसी को उधार मत दीजिए। ये है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। आठ परसेंट तो बना करके रखा है, और ये आठ परसेंट किसके हिसाब से है? बेसल टू के हिसाब से, जो कि अभी भारत में चल रहा है। बेसल थ्री आएगा तो यही कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो यानी सी ए आर बढ़ा करके नौ प्रतिशत कर दिया जाएगा। Now the next point is, अगला आता है कैपिटल कंजर्वेशन बफर।
देखिए, Basel committee on banking supervision ने कहा आठ प्रतिशत सी आर रखिए। कैपिटल कंजर्वेशन बफर RBI कहता है कि बीसीबीएस ने कहा आठ परसेंट रखना है, वो तो रखना ही है, साथ ही साथ आपको एक्स्ट्रा 2.5 परसेंट और रखना है। मतलब 10 लाख रुपए का लोन दीजिए तो सबसे पहले सी ए आर आप अस्सी हज़ार रखिए अपने पास और इसी 10 लाख रुपए का कैपिटल कंजर्वेशन बफर भी 2.5 परसेंट रखिए, यानी पच्चीस हज़ार रुपये आपको और रखने हैं। तो कुल मिलाकर के दस जो एक लाख पाँच हज़ार रुपये हैं, ये एक लाख पाँच हज़ार रुपये अपने आप सेव रखने हैं आपको अपने प्रॉफिट में से, तभी आप 10 लाख रुपए का लोन दे पाओगे किसी को। ये बात है मेनली। तो देखिए, in two separate notifications Reserve Bank of India ने कहा कि कैपिटल कंजर्वेशन बफर और नेट स्टेबल फंडिंग रेशियो, इन सभी को फिट करने में सिक्स मंथ्स लगेंगे। दो दशमलव पाँच प्रतिशत आपको कैपिटल कंजर्वेशन बफर रखना ही है और रखते रखते ही जा करके एक अप्रैल 2021 को हम ये बेसल थ्री लागू कर पाएंगे। काम क्या है बेसल थ्री का? रिस्क कम करना, बैंकिंग सिस्टम के रिस्क कम करना। तो ये खुद ही इतना बड़ा रिस्क लेकर के आ गया है कि बैंकिंग सिस्टम परेशान है। तो होप आपको ये समझ में आया होगा कि क्या है ये। आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बार जल्दी से बताइए समझ में आया या नहीं आया। चलिए अगली जो खबर है वो इंपॉर्टेंट है बैंकिंग और फाइनेंस से related. New development bank, new development bank जो है ये बनाया गया है ब्रिक्स बैंक द्वारा। ब्रिक्स का फुल फॉर्म है ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। काम है अपने देशों के बीच में इंटरडिपेंडेंसी को बढ़ावा देना। इंटरडिपेंडेंसी का मतलब अगर आप देखो तो सिंपली दिस इज एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होना, ना कि वेस्टर्न इकोनॉमीज के ऊपर, यानी यूके और यूएस के ऊपर कम डिपेंडेंट होके एक दूसरे के साथ टेक्नोलॉजिकल एक्सचेंज करना, ताकि आप बेहतर तरीके से अपने बीच में अपने आप को ग्रो कर पाओ। सो बेसिकली ब्रिक्स जो है ये एक तरीके के डेवलपिंग कंट्रीज का ग्रुप है। डेवलपिंग कंट्रीज के ग्रुप में इन्होंने मिल करके एक बैंक बनाया जिसका नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक। अब न्यू डेवलपमेंट बैंक ने मुंबई मेट्रो और Delhi Ghaziabad Meerut regional rapid transit system यानी आरआरटीएस के लिए फंड्स अप्रूव किए हैं। 241 मिलियन का लोन अप्रूव किया गया है Mumbai metro rail second phase के प्रोजेक्ट के लिए, और साथ ही साथ 500 मिलियन का लोन अप्रूव किया गया है दिल्ली, गाजियाबाद और मेरठ का रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम बनाने के लिए। जैसे आप लोगों ने सुना होगा B R T S, B R T S आपके अहमदाबाद में भी है, बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम, वैसे ही ये आर आर टी एस होता है, रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडियन बैंक ने इंट्रोड्यूस किया है किसान क्रेडिट कार्ड लोन, वो भी फिशरमैन के लिए तमिलनाडु में। अब देखें, सबसे पहली चीज़ के सी सी, किसान क्रेडिट कार्ड एक ऐसी सुविधा होती है जिसमें किसान अपनी फसल के बोने से पहले बैंकों से लोन लेता है और बाद में फसल को हार्वेस्ट करने के बाद बैंकों का लोन लौटा देता है। किसान क्रेडिट कार्ड की पहले ये सुविधा सिर्फ और सिर्फ फार्मर्स को ही मिलती थी, लेकिन 2018-19 के बजट में नरेंद्र मोदी सरकार ने इसको चेंज कर दिया और इसको चेंज करके थोड़े से नए नियमों को ला दिया। उन्होंने कहा कि KCC will not be limited to the agriculture field only, but also it will be extended to the fisheries sector, and along with the fisheries it will also be extended to the animal husbandry sector. और तब उन्होंने 10,000 करोड़ रुपए एक्स्ट्रा अलॉट किए थे फिशरीज और एनिमल हस्बेंड्री सेक्टर के लिए। नाउ अब आ जाते हैं वापस, किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम को इंडियन बैंक ने फिशरमैन को देने की बात कही है, ठीक है, इंडियन बैंक टू फिशरमैन। अब ये तमिलनाडु में इंट्रोड्यूस की गई स्कीम है। इस स्कीम में आपको कितनी क्रेडिट मिल सकती है? 2 लाख रुपए तक की, यानी आप अपने इस किसान क्रेडिट कार्ड से 2 लाख रुपए तक लोन निकाल सकते हो और उसका इंटरेस्ट होगा सेवन परसेंट, सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट होगा। और अगर आप एक ही साल के अंदर वो लोन को पे कर दोगे तो आपको 3% का इंटरेस्ट सबवेंशन भी मिलेगा। यानी अगर एक साल में लोन को पे करने वाले हो तो समझ लो 3% का सबवेंशन, यानी आपका इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट होगा 4%। ठीक है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंतर्गत आता है ये सब काम। तो याद रखिएगा चार प्रतिशत, फोर परसेंट, फोर परसेंट देखिए एक साल के अंदर लोन चुका दीजिए। ठीक है, अब देखो इस लोन को साल में एक बार आप रिन्यू भी कर सकते हो और नंबर ऑफ क्रेडिट और डेबिट ट्रांजैक्शंस में कोई लिमिट नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अपॉइंटमेंट्स में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। जयंत आर वर्मा, शशांक भिड़े और आशिमा गोयल, इन लोगों को मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का मेंबर अपॉइंट किया गया है by the government of India. Now what's the point and what is important? सबसे पहली चीज, monetary policy committee MPC, monetary policy committee में इसका हेड होता है गवर्नर ऑफ द RBI.
ठीक, जो कि अभी हैं शक्तिकांत दास जी। उसके बाद इसमें टोटल मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में छह मेंबर होते हैं, जिसमें से एक तो यहाँ हो गए, ठीक है। अब बचे पांच, जिसमें से तीन गवर्नमेंट की तरफ से चुन करके आते हैं और तीन RBI के होते हैं। अब इन तीन RBI में से एक तो गवर्नर ही हैं, तो बाकी दो RBI के होंगे। मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब होता है मार्केट में मनी फ्लो को कंट्रोल करने के लिए नीतियों को चालू करना। ये नीतियां जो मार्केट में मनी फ्लो को कंट्रोल करती हैं, उसी की वजह से प्राइस में स्टेबिलिटी बनी रहती है और मार्केट कभी ख़राब नहीं होता। अचानक से किन्हीं चीज़ों के प्राइसेस बढ़ते नहीं और अचानक से किन्हीं चीज़ों के प्राइसेस अप्रत्याशित रूप से घटते नहीं। गवर्नमेंट के अपॉइंटेड जो मेंबर्स हैं वो appointment committee of the cabinet के द्वारा अप्रूव किए जाते हैं और appointment committee of the cabinet के हेड होते हैं प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर ने जयंत आर वर्मा, शशांक भिड़े और आशिमा गोयल, इन तीनों को मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का मेंबर अपॉइंट किया है। अब इनका अपॉइंटमेंट क्लियर किया गया था प्रधानमंत्री मोदी द्वारा appointment committee of the cabinet ने, और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाई थी 2016 में, ताकि मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट को अच्छे तरीके से तैयार किया जा सके, इन्फ्लेशन की टारगेटिंग की जा सके कि पिछले साल इतने प्रतिशत इन्फ्लेशन था तो अगले साल कितने प्रतिशत होगा। और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में छह मेंबर्स होते हैं, तीन सरकार द्वारा नामित किए जाते हैं और तीन RBI के होते हैं। आगे चले हम लोग तो डिस्कस करते हैं और भी चीज़ें। एम ए गणपति, इनको director general of bureau of civil aviation security appoint कर दिया गया है। देखिए, bureau of civil aviation security के पहले चीफ हुआ करते थे राकेश अस्थाना जी। राकेश अस्थाना जी को अपॉइंट कर दिया गया बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ का डीजी। तो बीएसएफ के डीजी हो गए डायरेक्टर जनरल। अब ये पोस्ट खाली थी तो इस पोस्ट में एम ए गणपति जी को भेजा गया। ठीक है, bureau of civil aviation security कहने का मतलब कि भारत में जो हमारे यहाँ नागरिक उड्डयन मंत्रालय है सिविल एविएशन, उस सिविल एविएशन में जितना भी सिक्योरिटी देने का काम है वो एम ए गणपति जी द्वारा और बी सी ए एस द्वारा इनके इस डिपार्टमेंट से प्रोवाइड करवाया जाता है। ठीक है, अब देखें नियुक्त कौन करता है, appointment committee of the cabinet A C C, इन्होंने एम ए गणपति जी के अपॉइंटमेंट को अप्रूव किया था। आगे बढ़ते हैं, दिनेश कुमार खारा को अपॉइंट किया गया है chairman of the State Bank of India for three years. ठीक है, तो फॉर्मर डिप्टी एमडी और सीईओ जो थे प्रशांत कुमार, उनके जाने के बाद ये पोस्ट खाली थी और इंटरिम कैपेसिटी से सी वेंकट नागेश्वर अभी तक कर रहे थे ये काम, ठीक है। फिर उसके बाद दिनेश कुमार खारा को अपॉइंट कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं हम, रिंकी सेठी को नया इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी हेड ट्विटर का अपॉइंट किया गया है। ट्विटर आपको पता है एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और रिंकी सेठी जो थी ये ऑलरेडी साइबर सिक्योरिटी में पालो अल्टो नेटवर्क के साथ काम कर चुकी हैं। ये उसकी वाइस प्रेसिडेंट हुआ करती थी, vice president of information security. और ट्विटर ने रिंकी सेठी को फॉर्मर इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एग्जीक्यूटिव जो कि आईबीएम की थी, उनको अपना चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर नियुक्त किया है, ठीक है। Chief information security officer CISO, Rinki Sethi Twitter. अगला देखें, खबर एक और है आपके पास। वो खबर जो है इसको आप पढ़ सकते हैं यहाँ से कि विष्णु शिवराज पंड्यन, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है और इन्होंने जो गोल्ड मेडल जीता है वो 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में fifth edition of international online shooting championship, ठीक है। तो इनका नाम याद रखिएगा, विष्णु शिवराज पंडियन, ठीक है। सेकेंड प्लेस एटिने जर्मोंड फ्रांस के और ओलंपिक कोटा विनर जो है मार्टिन स्ट्रैम्फल ऑस्ट्रिया के, उन्होंने थर्ड प्लेस सिक्योर की और फाइनल्स में only Indian was the Pratyush Aman Barik जो कि सातवें नंबर पे रहे, ठीक है। लड़कियों में भी कमाल किया है यशस्विनी सिंह देसवाल ने, ओलंपिक कोटा के विनर रही हैं और 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में जो कि फिफ्थ एडिशन था इंटरनेशनल ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप का, उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है। सॉरी मेरी तबीयत थोड़ी सी नासाज है तो <clears throat> उसके लिए माफ़ कीजिएगा। सेकेंड प्लेस किसकी थी? अहमद नबील इजिप्ट के और साथ ही साथ यया शम्स, इन्होंने थर्ड प्लेस ली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम और उड़ीसा ने एक पिक्चर पोस्ट कार्ड रिलीज़ किया है जिसका नाम है जौ कंधेई। अब ये जौ कंधेई क्या है? It was the it was on the theme of traditional toys of India, ठीक है। वर्ल्ड पोस्ट कार्ड डे जो है, वर्ल्ड पोस्ट कार्ड डे पर ट्रेडिशनल टॉयज ऑफ इंडिया की थीम पर जौ कंधेई ये उड़ीसा ने रिलीज़ किया है। वर्ल्ड पोस्ट कार्ड डे जो है ये हर साल एक अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है, ये बात आप याद रखेंगे। और 10 और भी जो पोस्टल सर्कल्स हैं अक्रॉस द कंट्री वो भी रिलीज़ किए गए हैं similar post card on the same theme, तो ये भी आप याद रखेंगे। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव यही है कि आर्टिसंस को प्रमोट करना और आर्टिसंस को प्रमोट करके ट्रेडिशनल टॉयज़ को उड़ीसा में और देश के दूसरे भागों में पहुंचाना, ठीक है। तो उड़ीसा ने रिलीज़ किया है पिक्चर पोस्ट कार्ड जिसका नाम है जौ कंधी।
स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू, उन्होंने SAI sports authority of India का नया लोगो लॉन्च किया है। आप उसमें देखोगे एस ए आई लिखा हुआ है और यहाँ पर बनी हुई है एक भारत की इमेज, ठीक है, भारत के तिरंगे की इमेज, तो वो भी आप याद रखेंगे। ठीक, SAI sports authority of India. अब जल्दी से मुझे ये बता दीजिए कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? Where is the headquarters of sports authority of India? ठीक है, <clears throat> मेटामॉर्फोसिस और आइडेंटिफिकेशन पे सीधे सीधे बता दूं अगर आप इसको, इसका मतलब क्या है कि साई की जो जर्नी रही है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जो जर्नी थी ग्रास रूट लेवल से लेकर के और स्पोर्टिंग टैलेंट्स को दुनिया के अलग अलग कोने पर पहुंचाना, इसकी एक्सेलेंस के लिए ये नया लोगो बना करके लॉन्च किया गया है। लॉन्च किसने किया है? स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं किरण रिजिजू, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश से किरण रिजिजू जी आते हैं, स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं। आगे बढ़ें, आंध्र प्रदेश की सरकार ने वाईएसआर संपूर्ण पोषण अभियान लॉन्च किया और ये जो वाईएसआर संपूर्ण पोषण अभियान था ये वीमेन के लिए लॉन्च किया गया था। अब संपूर्ण पोषण ही अकेला नहीं, संपूर्ण पोषण प्लस, संपूर्ण पोषण प्लस, ये दोनों अभियान लॉन्च किए गए थे और इन दोनों अभियानों के अंतर्गत वीमेन की हेल्थ पर फोकस किया जाना है, स्पेशली जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं, प्रेग्नेंट के साथ साथ जो भी लैक्टेटिंग वुमेन होती हैं और जो चाइल्ड होते हैं, छोटे इन्फेंट्स बच्चे, उन सभी की हेल्थ पर फोकस करने के लिए आंध्र प्रदेश में वाई एस जगन मोहन रेड्डी यहाँ के सीएम हैं और राजधानी तो आपको पता ही है कितना बड़ा बवाल हुआ है, इसके बारे में समझा ही चुका हूँ लास्ट वीडियो में, लास्ट वीडियो देखिएगा। कोमल बिल्कुल सही आंसर है, New Delhi, sports authority of India. अच्छा, हम लोग डिस्कस क्या कर रहे थे, आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट ने वाईएसआर संपूर्ण पोषण वीमेन के लिए लॉन्च किया। आंध्र प्रदेश की राजधानी, इसके पीछे इतना बवाल हुआ है ये हम लोग देख ही चुके हैं पुराने वीडियोस में। दूसरा और ख़ास बात यह है कि आंध्र प्रदेश के गवर्नर अभी इस टाइम पे एज ऑफ now Biswabhusan Harichandan और जो यहाँ के सीएम है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, ठीक है। और इन्होंने ये अकेली योजना नहीं है, वैसे अगर आप आंध्र प्रदेश की बात करो तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस पे ये नंबर वन पे है 2019 में, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस। लेकिन अगर आप एजुकेशन की बात करें, एजुकेशन का मतलब मेरा मतलब है लिटरेसी से, तो लिटरेसी में चौंसठ प्रतिशत के साथ आंध्र प्रदेश वर्स्ट है, बेकार है सबसे। सबसे नंबर वन पर है 96.2% के साथ केरला।
केरला नंबर वन पे है। ठीक है, ये याद रखेंगे आप। इसके अलावा कुछ और ही चीज़ें हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। कुछ और ही चीज़ों में गवर्नमेंट ने 24 four by seven toll free mental rehabilitation helpline launch किया है किरण, जो कि तेरह लैंग्वेजेस में होगी। अभी देखिए मेंटल हेल्थ डे दस अक्टूबर वाली बात मैं बता रहा था आपको। मेंटल रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है कि यदि किसी को पागलपन ऐसे टाइप के कुछ दौरे आते हैं तो उनको रिहेबिलिटेट करने का मतलब उन्हें वापस मेन स्ट्रीम में लेके आना। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक टोल फ्री हेल्पलाइन जारी की है जिसका नाम है किरण, जो कि तेरह अलग अलग लैंग्वेजेस में होगी। आंध्र प्रदेश टॉप स्पॉट पे है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2019 की रैंकिंग में। ये देखिए लिटरेसी रेट केरला का 96.2 परसेंट है, यहाँ पे थोड़ा सा गलत है, 96.2 परसेंट, और आंध्र प्रदेश का वर्स्ट है 66.4 परसेंट पे। ठीक है, नीति आयोग ने मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स संयुक्ता समद्दर के अंतर्गत बनाई है। इसका काम होगा गरीबी का मूल्यांकन करना, और मूल्यांकन करने के बाद प्रॉपरली जो भी हमारे कंट्री के स्पेशली जो जो लोग आ, हमारे गरीबी रेखा में आते हैं, जैसे बीपीएल की, फिर उसके बाद एपीएल की, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं, इन सभी पर इनकी पॉवर्टी इंडेक्स पर फोकस करके और रिपोर्ट तैयार करना जिस पर सरकार काम कर सके और BPL specially below poverty line वालों के लिए योजनाएं बना सके, जैसे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना और प्रधानमंत्री पीएमएवाई प्रधानमंत्री आवास योजना। ये दोनों ऐसी योजनाएं हैं जिन्होंने बिलो पॉवर्टी लाइन वालों के लिए एक कमाल का काम किया है। ठीक है, इन्होंने उनकी लाइफ को चेंज करने में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। So this is ultimately one of the biggest schemes. ठीक है, चलिए, तो इतना सारा आज हमने डिस्कशन किया, बाकी का डिस्कशन भी हम करेंगे और अक्टूबर महीने का डिस्कशन करेंगे अगली क्लास में, जब भी हमारी अगली क्लास होने वाली है, यानी कि परसों। और अक्टूबर महीने को डिस्कस करके will be getting to cover all the things. Okay, so thank you very much once again. आप सभी को आप अपना ख्याल रखिए बहुत बहुत ज़्यादा, एंड बच कर रहिए दुनिया भर के वायरसेस से। <laughs> सो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट सेशन में। तब तक अगर आपने VECTOR EDUCATORS का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना। टेस्ट सीरीज़ जब भी आप डाउनलोड करो, टेस्ट सीरीज़ डाउनलोड करने में, टेस्ट सीरीज़ वहाँ पे ख़रीदने के लिए आपको नव ज़ीरो ज़ीरो थ्री कोड अप्लाई करना है and you will get the discount. ठीक है, थैंक यू एंड जय हिंद।